नमस्कार, इन खबर में आप सभी का स्वागत है। दिल्ली सरकार ने पीतमपुरा के बाल भारती पब्लिक स्कूल की मान्यता खत्म कर दी है। अगले सेशन से स्कूल नए एडमिशन नहीं लेगा। सभी स्टूडेंट्स को नजदीकी स्कूलों में शिफ्ट किया जाएगा। मनमाने तरीके से फीस बढ़ाने के मामले में दिल्ली सरकार ने स्कूल के खिलाफ यह कार्रवाई की है। इस संबंध में डायरेक्टर उदित प्रकाश राय ने ऑर्डर जारी किया है। आदेश में कहा गया है कि स्कूल को 2021 से 2022 तक का सत्र पूरा करने की अनुमति होगी। इस दौरान उसकी मान्यता बनी रहेगी। सेशन कंप्लीट होने के बाद स्कूल के सभी स्टूडेंट्स को नज़दीकी मान्यता प्राप्त स्कूलों में शिफ्ट किया जाएगा, जिन्हें रजिस्टर्ड चाइल्ड education सोसाइटी चलाती है। दूसरा विकल्प यह होगा कि पेरेंट्स की सहमति से इन्हें सरकारी स्कूलों में ट्रांसफ़र किया जाएगा। पहले से ही अदा की जा चुकी फीस को एडजस्ट किया जाएगा। आदेश के अनुसार पीतमपुरा के बाल भारती पब्लिक स्कूल को 2022 से 2023 के सत्र के लिए कोई एडमिशन नहीं लेना है। स्कूल के स्टाफ को घबराने की ज़रूरत नहीं है। टीचिंग और दूसरे स्टाफ को दिल्ली के ही अन्य मान्यता प्राप्त स्कूलों में एडजस्ट किया जाएगा। स्कूल के एडमिनिस्ट्रेशन को सरकार ने अपने हाथ में ले लिया है। इसका कस्टोडियन चाइल्ड education सोसाइटी को बना दिया गया है। अब से वही पीतमपुरा के बाल भारती पब्लिक स्कूल के सभी रिकॉर्ड की देखरेख करेंगी। जब उससे कहा जाएगा तो वही इन्हें DOE या अन्य सक्षम प्राधिकरण के समक्ष प्रस्तुत करेगी। यह मामला स्कूल की तरफ से फीस में मनमानी बढ़ोतरी से जुड़ा है। दिल्ली सरकार ने कई बार स्कूल को मनमाने तरीके से फीस की की गई बढ़ोतरी को वापस लेने के लिए कहा था। शिक्षा निदेशालय की ओर से फीस बढ़ोतरी को वापस लेने के दिए आदेश का बार बार उल्लंघन करने पर यह कार्रवाई की गई। इसके पहले रोहिणी के बाल भारती स्कूल के प्रबंधन को भी दिल्ली सरकार ने अपने हाथ में लेने की प्रक्रिया शुरू की थी। इसके लिए दिल्ली के LG सरकार को मंजूरी दे चुके हैं। प्रीतमपुरा का Bal Bharati public school private unaided school है। यह Delhi state education act and rules 1973 के प्रावधानों के तहत दिल्ली सरकार के शिक्षा निदेशालय से मान्यता प्राप्त है। तो ऐसे ही खबरों पर रहेगी हमारी नजर।
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।